Got me like a Hellcat.
Episode के स्टार्टिंग में दिखाया जाता है कि यूसुफ को वहाँ देखकर सैरान और फेरिट दोनों हैरान हो जाते हैं। और फिर मिस्टर हलिस उन्हें बताते हैं कि यूसुफ मुझे यहाँ सच बताने आया था, जिसे सुनकर वो दोनों और ज़्यादा टेंशन में आ जाते हैं। लेकिन फिर फेरिट उनसे पूछता है कि कैसा सच? तो मिस्टर हलिस कहते हैं कि बहुत कम लोगों में हिम्मत होती है सच बोलने की। तो फिर यूसुफ भी उनसे कहता है कि हाँ मेरी सूना से बात हुई थी और उसने मुझे बताया कि मेरी वजह से कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग क्रिएट हो गई है जिसे मैं ख़त्म करने यहाँ आया हूँ। तो मिस्टर हलिस कहते हैं सैरान से कि यूसुफ ने मुझे बताया है कि ये तुम्हारा दूर का रिश्तेदार भी है। सैरान कहती है हाँ है तो, लेकिन काफ़ी दूर का। फिर मिस्टर हलिस बताते हैं कि अब से कुछ टाइम के लिए यूसुफ यहीं काम करेगा। पहले तो ये बहुत मना कर रहा था, लेकिन मेरे इंसिस्ट करने पर ही माना है, जिसे सुनकर सैरान बहुत परेशान हो जाती है। और फिर यूसुफ के वहाँ से जाने के बाद मिस्टर हलिस दोनों से कहते हैं कि तुम लोगों ने मुझे बताया क्यों नहीं कि यूसुफ परेशान है और उसको अपनी मॉम का ख्याल भी रखना होता है, और ना ही ये बताया कि वो हमारे होम टाउन से है, इसलिए हमारा फ़र्ज़ बनता है उसकी हेल्प करना। और दिखाया जाता है कि रूम से बाहर आने के बाद फेरिट गुस्से में यूसुफ के पीछे जाता है, लेकिन सैरान उसे मना कर देती है और रोक लेती है और कहती है कि पागल मत बनो, क्योंकि हमने इस टाइम कुछ भी किया तो सब सच सामने आ जाएगा और हम दादा को क्या बोलेंगे। जिसे सुनकर फेरिट गुस्सा हो जाता है और कहता है कि देखो वो आज यहाँ तक आ गया और हम कुछ नहीं कर सकते, और आज हम जिस सिचुएशन में भी है ना वो सब तुम्हारी ही वजह से है। ये सुनकर सैरान उससे कहती है कि मेरी वजह से क्या सच में? क्योंकि अगर तुम उस दिन यूसुफ को ना मारते ना तो वो अभी तक वापस चला गया होता और मैं सब कुछ हैंडल भी कर लेती। ये सुनते ही फेरिट और ज़्यादा गुस्सा हो जाता है और कहता है कि तुम्हारे इसी हैंडल करने के चक्कर में आज हम इस हाल में हैं। फिर सहरान भी कहती है कि मुझे भी बहुत गुस्सा आ रहा है इस टाइम यूसुफ पर, लेकिन तुम टेंशन मत लो, मैं उससे बात कर कर उसे समझाऊंगी और वो यहाँ से चला भी जाएगा। और दिखाया जाता है जैसे ही फेरिट ये सुनता है ना वो गुस्से में पागल हो जाता है और कहता है कि तुम ये क्या कह रही हो, क्योंकि तुम्हें कोई ज़रूरत नहीं है उससे बात करने की। और ये बोलकर अपने कुछ कपड़े पैक करता है और बैग में डालकर रूम से चला जाता है। ये बोलकर के मैं अगर थोड़ी देर और यहाँ रुका ना तो पता नहीं मैं तुम्हारे साथ क्या कर दूंगा। लेकिन उसे घर से जाता हुआ देखकर उसे उसकी मॉम रोक लेती हैं और कहती हैं कि मैंने तुम्हारी अपब्रिंगिंग क्या ऐसे की है, क्योंकि जब सहरान आगे पढ़ना चाहती है तो इसमें फैमिली प्लानिंग की बात कहाँ से आ गई।
तो फिर फेरिड भी उनसे परेशान होता हुआ कहता है कि आप ये सब छोड़ो और दादा ने सहरान के होम टाउन से आए हुए किसी लड़के को जॉब पर रख लिया है और मैं नहीं चाहता कि वो यहाँ रहे। तो ये सुनकर उसकी मॉम हंसने लगती हैं और कहती हैं, क्या तुम सहरान से जेलस हो? ये सुनकर फेरिड उनसे कहता है हाँ। तो उसकी मॉम उससे कहती हैं कि तुम फ़िक्र नहीं करो, मैं कुछ ना कुछ करती हूँ। वहीं दूसरी तरफ़ मिस्टर लतीफ़ भी यूसुफ को बाहर लेकर आते हैं, जहाँ आबिदीन उसे वहाँ देखकर हैरान हो जाता है। फिर मिस्टर लतीफ़ बताते हैं कि आज से ये यही काम करेगा और मिस्टर हलिस ने ही इसे यहाँ जॉब पर रखा है। और आबिदीन से भी कहते हैं कि तुम जाओ जाकर मिस सोना को यहाँ मेंशन ले आओ। वहीं सहरान भी सोना को कॉल कर कर आज की सारी बातें बता देती है और कहती है कि मिस्टर हलिस ने उसे जॉब पर रख लिया है और इसी वजह से फेरेट गुस्सा होकर घर से चला गया। तो ये सुनकर सोना भी उससे कहती है कि तुम शांत हो जाओ क्योंकि मैं वहीं आ रही हूँ और वहाँ आकर बात करते हैं, लेकिन मेरे साथ डैड भी आ रहे हैं, बस उन्हें पता नहीं चलना चाहिए इस बारे में कुछ भी। लेकिन दिखाया जाता है कि मिस्टर काजिम के वहाँ आने की वजह से सब लोग उनके वेलकम के लिए बाहर आते हैं, जिनमें से यूसुफ भी एक होता है और उसे वहाँ देखकर सहरान पैनिक होने लगती है और उसी टाइम उसको चक्कर आ जाते हैं, जिस वजह से मिस्टर लतीफ़ के कहने पर लास्ट मोमेंट पर यूसुफ वहाँ से पानी लेने चला जाता है। और फिर सोना और मिस्टर काजिम के वहाँ आने के बाद सहरान सोना को बताती है कि मैंने वो सब ड्रामा किया था यूसुफ को वहाँ से हटाने के लिए, क्योंकि उस टाइम मुझे कुछ और समझ नहीं आ रहा था। और वहीं दूसरी तरफ़ पेलिन के बुलाने पर फेरिड भी उससे लंच पर मिलने जाता है और उसे बताता है कि आज दादा मुझसे बहुत खुश हैं, क्योंकि उन्हें मेरी पेंटिंग बहुत पसंद आई है। लेकिन फिर दिखाया जाता है कि पेलिन फेरिड से कहती है कि सहरान ने तुमसे ज़बरदस्ती शादी की है ना, और उसका एक बॉयफ्रेंड भी है। और बताती है कि उस दिन जब हम रेस्टोरेंट में मिले थे ना, जब सहरान और उसकी बहन किसी यूसुफ के बारे में बात कर रही थी। ये सुनकर फेरिड उससे पूछता है कि कौन सी बात? तो पेलिन उसे झूठ बोल देती है और कहती है कि सहरान कह रही थी कि वो यूसुफ से बहुत प्यार करती है, लेकिन वो बस उसकी भलाई की वजह से ही चुप है। तो फिर उसकी बहन ने भी उसे समझाया था कि कोई बात नहीं, वैसे भी तुम फेरिड से डिवोर्स ही लोगी और तुम्हें अगर मेरी बात पे यकीन नहीं आ रहा ना तो जाओ जाकर सहरान से पूछ लो। और उसे बताती है कि उस दिन सहरान की बहन ने मुझ पर अटैक भी किया था वॉशरूम में, जिसे सुनकर फेरिड पूछता है लेकिन क्यों? तो पेलिन उससे कहती है पता नहीं। और दिखाया जाता है कि ये सुनकर फेरिड गुस्से में वहाँ से चला जाता है।